SHAHPUR राजस्व विभाग की बड़ी कार्रवाई, जहां SHAHPUR तहसीलदार नरेंद्र सिंह ठाकुर जी के द्वारा तहसील कार्यालय के सामने 11 बजे से 2 बजे तक गाड़ियों की चेकिंग की गई है। इसमें आठ ट्रक व डंपर ओवरलोड रेत परिवहन करते हुए पकड़े गए हैं, जिन्हें तहसील परिसर में खड़ा किया गया है।
चर्चा के दौरान तहसीलदार महोदय ने अगली कार्रवाई के लिए माइनिंग को सूचना देने की जानकारी दी है, जो आकर नियम अनुसार कार्रवाई करेंगे। इस कार्रवाई से अवैध रूप से उत्खनन करने वाले माफियाओं में खलबली मच गई है। SHAHPUR तहसील क्षेत्र में अन्य स्थानों से होने वाले अवैध उत्खनन चेकिंग की जानकारी मिलते ही रुक गए। चेकिंग के दौरान ट्रक व डंपर वालों के पास होशंगाबाद जिले की रॉयल्टी पाई गई है। मामले में तहसीलदार महोदय जी का कहना था कि यह कार्रवाई आगे भी चलती रहेगी। हकीकत तो यह है कि क्षेत्र में चल रहे अवैध उत्खनन की शिकायत तो कई दिनों से अधिकारियों से की जा रही है, लेकिन कोई भी अधिकारी कार्रवाई करना नहीं चाहता। कार्रवाई के नाम से सिर्फ खानापूर्ति की जाती है। खनिज माफियाओं का खुफिया तंत्र इस कदर फैला हुआ है कि अधिकारी के आने की सूचना पहले ही माफियाओं को मिल जाती है, जिससे वह सतर्क हो जाते हैं। सवाल आखिर यह उठता है कि माफियाओं को अधिकारी के आने से पहले सूचना मिल कैसे जाती है? क्या शासन का कोई आदमी गुप्त रूप से इनकी मदद कर रहा है या वह भी अप्रत्यक्ष रूप से इस अवैध उत्खनन के कार्य में शामिल है? ब्यूरो रिपोर्ट, खबर Madhya Pradesh.